हेलो दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को मैं आज एक न्यू अपडेट के साथ आ चुका हूँ। Ranchi Station पर हंगामा हुआ है, परीक्षार्थियों ने जो है हटिया पटना ट्रेन पर किया कब्जा, 300 से अधिक यात्रियों की जो है ट्रेन छूटी। तो ये किस वजह से ये ट्रेन छूटी और ऐसा क्यों हुआ, तो आप लोगों को सारा जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो इससे लेकर के बहुत ही बड़ी यहाँ पर जानकारी निकल के आ रही है, तो आप लोग जो है इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, आप लोगों को सारा चीज़ देखने को मिलेगा। रेलवे की परीक्षा देने आए अभ्यर्थियों ने गुरुवार को जो है Ranchi railway station पर हटिया से पटना जा रही हटिया पटना इस्लामपुर ट्रेन में जो है कब्जा कर लिया। इस कारण जो है करीब 300 से अधिक यात्रियों की ट्रेन छूट गई। वहीं स्टेशन पर तैनात RPF के जवानों ने जो है वैध यात्रा करने वाले यात्रियों की मदद करने के बजाय उसे ट्रेन में चढ़ने से रोक दिया। यात्रियों के यात्रियों ने आरोप लगाया है कि RPF और जीआरपी के साथ जो है स्टेशन मास्टर ने भी इस मामले में कोई मदद न की, चुप्पी साधे रखी। यात्रियों ने स्टेशन मास्टर के चैम्बर में जाकर आग्रह किया कि ट्रेन रोकी जाए और आरक्षित बोगियों में चढ़े अनारक्षित यात्रियों को उतारा जाए, लेकिन कोई सुनने की तैयार नहीं हुआ। इसके बाद स्टेशन मास्टर के चैम्बर में जो है यात्रियों ने जमकर हंगामा किया। यात्रियों के जो है उग्र तेवर देखकर जो है स्टेशन मास्टर अपना चैम्बर छोड़कर भाग गया। इधर इस मामले में जो है ODRM ने कहा है कि जानकारी मिली है, पता करता हूं कि क्यों ऐसा हुआ है। आरआरबी की परीक्षा जो है रेलवे को पता था, फिर भी जो है अतिरिक्त बोगी नहीं लगाई। तो यहाँ पर आप लोग बताइए कि यहाँ पर ये रेलवे की तरफ से अच्छा किया गया। जब पता था आरआरबी का परीक्षा हो रहा है तो यहाँ पर जो है एक्स्ट्रा बोगी यहाँ पर ऐड करने की ज़रूरत थी, पर नहीं कि, इसीलिए जो है ऐसा यहाँ पर देखने को मिला और 300 से अधिक जो है यहाँ पर यात्रियों का जो है ट्रेन छूटा। और यहाँ पर देख पा रहे रेलवे को पता था कि रांची में जो है आरआरबी की परीक्षा चल रही है, फिर भी जो है ट्रेन में अतिरिक्त बोगियाँ नहीं लगाई गई। इसी वजह से जो है रांची से पटना जा रही ट्रेन में जो अव्यवस्था का आलम है। वहीं परीक्षा को लेकर जो है कई रेलवे जोन में जो है रेलवे की ओर से जो है अतिरिक्त ट्रेन चलाई गई है, पर यहाँ पर ऐसा कोई ट्रेन नहीं चलाई गई है। आरआरबी की परीक्षा हो या फिर कुछ भी हो, पर जो ट्रेन चल रही थी वही ट्रेन चल रही है और यहाँ पर किसी भी प्रकार के अन्य ट्रेन नहीं चलाई गई है। बाकी किसी और स्टेट में जो है यहाँ पर आरआरबी का परीक्षा को लेकर के और भी कई ट्रेनें चलाई गई हैं। यात्री बोले RPF ने जो है ट्रेन में चढ़ने नहीं दिया, ऐसी दुर्दशा पहले कभी नहीं हुई। सीनियर सिटीजन शांति देवी, सरस्वती देवी और बुजुर्ग रामलाल प्रसाद एस सिक्स बोगी में चढ़ नहीं पाए। ट्रेन खुलने के बाद जो है दौड़कर किसी तरह जनरल बोगी में बैठ गए। बुजुर्ग यात्री के साथ जो है दो साल का बच्चा भी है। यात्री राम लखन प्रसाद ने बताया कि आरक्षित टिकट लेने के बाद भी अपने बोगी में नहीं चढ़ पाए, क्योंकि सभी बोगियां में जो है परीक्षार्थी भरे हुए थे। अब ऐसे में जो है RPF भी ट्रेन में नहीं चढ़ने दिया, जबकि उसे जो है मदद करनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। ऐसी दुर्दशा कभी नहीं हुई थी। अगर यहाँ पर जो है रेलवे ने जो है अतिरिक्त ट्रेन चलाई होती तो यहाँ पर ऐसा नहीं होता, ना किसी यात्री का ट्रेन छूटता, ना कि इतना भीड़ होता और किसी को जो है ये परेशानी झेलनी पड़ती। तो आप लोग कमेंट करके बताएं कि ये जो है अच्छा हो रहा है या फिर आप लोग बताएं कि वो रेलवे को अतिरिक्त ट्रेन चलानी चाहिए थी। तो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताएं और ऐसे ही आगे न्यू वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन घंटे को भी प्रेस कर दे ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं ऐसे न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।